इन्फिनिक्स सिक्स थाउजेंड रुपीज में लॉन्च किया है infinix smart 7 HD। देखिए बजट में दमदार स्मार्टफोन है। आज इस वीडियो में इस फोन का top 30 plus unique hidden features बताऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद आपके फोन को आसान तरीके से यूज कर पाओगे। इस फोन में गूगल डायलर नहीं है, इन्फिनिक्स का खुद का डायलर है, उसके वजह से कोई भी कॉल को रिकॉर्ड कर पाओगे बिना अनाउंसमेंट के। सबसे पहले तो डायलर के अंदर यहाँ पे आप लोगों को आ जाना है, सेटिंग के अंदर आना है, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को इनेबल कर देना है, हर एक कॉल रिकॉर्ड होता रहेगा। इतना ही नहीं, फ्लैश फॉर कॉल का ऑप्शन भी दिखाई देगा, इसको इनेबल करके रखोगे जब भी कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा बैक साइड में जो फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक करना शुरू कर देगा। दोस्तों बैक साइड में तो फ्लैश लाइट मिलता है, लेकिन आप लोग फ्रंट साइड में भी फ्लैश लाइट को ऑन कर पाओगे। देखिए नोटिफिकेशन ड्रॉयर में फ्लैश लाइट का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर टैप करके होल्ड करके रखिए। देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शन आएगा, front flash light, 360 flash light, back flash light. देखिए फ्रंट फ्लैश लाइट आप इनेबल करोगे तो सिर्फ फ्रंट साइड में फ्लैश लाइट इनेबल हो जाएगा। अगर आप लोग 360 को इनेबल करोगे तो यहाँ पे देखिए बैक साइड में भी फ्लैश लाइट इनेबल हो जाएगा और बैक फ्लैश लाइट तो ऑटोमेटिकली इनेबल हो जाता है वन क्लिक में ही। इसके अलावा भी नोटिफिकेशन ड्रॉयर में और भी बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलता है। देखिए वो सब कुछ हाइड सिचुएशन में रहता है, वो सारे शॉर्टकट को अनहाइड करने के लिए पेंसिल के ऊपर टैप कर दीजिए। नीचे में देखिए सारे के सारे अनहाइड शॉर्टकट दिखाई देगा। जो सारे शॉर्टकट आप लोगों को यूजफुल लगता है प्लस के ऊपर टैप करके ऊपर की तरफ लेकर आ जाइए। अगर आप ऑफिस के काम में ज्यादा बिजी रहते हो और फोन में कोई भी एप्लीकेशन आपको ज्यादा डिस्टर्ब करता है, उसके लिए फोकस मोड दिया है। नोटिफिकेशन ड्रॉयर में फोकस मोड मिल जाएगा, इसके ऊपर टैप करके होल्ड करके रखिए, फोकस मोड के अंदर आ जाओगे। यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन दिखाई देगा। जो एप्लीकेशन आपको ज्यादा डिस्टर्ब करता है, मान लो क्रोम से बहुत ज्यादा नोटिफिकेशन आता रहता है, क्रोम को सिलेक्ट करके टर्न ऑन कर देना। देखिए जब तक आप फोकस मोड को इनेबल करोगे ना, तब नहीं तो कोई क्रोम से नोटिफिकेशन आएगा और नहीं तो क्रोम एप्लीकेशन को यूज कर पाओगे। अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, क्रोम एप्लीकेशन यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएगा। जब तक आप लोग यहाँ पे अनचेक करके डिसेबल नहीं करते हो तब तक क्रोम को यूज ही नहीं कर पाओगे। स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर्स भी देखने को मिलता है। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग के ऊपर टैप करके रखोगे, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर आ जाओगे। यहाँ पे माइक्रोफोन साउंड को रिकॉर्ड कर पाओगे और जहां जहां पे टच कर रहे हो वो अगर आप लोगों को दिखाना है उसको भी आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो, दिखाई देगा कहां कहां पे टच कर रहे हो। अगर आप एक हाथों से ज्यादा फोन को इस्तेमाल करते हो ना, तो आप लोगों के लिए वन हैंड मोड का भी फीचर्स दिया है। नोटिफिकेशन ड्रॉयर में वन हैंड मोड दिखाई देगा। देखिए डिस्प्ले छोटा हो गया है, एक ही हाथों में आसान तरीके से फोन को इस्तेमाल कर पाओगे। इसको इस साइड में ले आने के लिए यहाँ पे टैप कर दीजिए, इस साइड में आ जाएगा। और इससे बाहर जाने के लिए क्रॉस के ऊपर टैप कर दीजिए, इससे आप लोग बाहर चले जाओगे। इस फोन का जो प्राइस है सिक्स थाउजेंड रुपीज है, टू जीबी रैम है, तो उसके वजह से बढ़िया फीचर्स मिलता है फ्रीजार का। इसके अंदर आ जाना। बेसिकली यहाँ पे वही सारे एप्लीकेशन को ऐड करना है जो सारे एप्लीकेशन को आप ज्यादा इस्तेमाल करते हो और ज्यादा आप बैकग्राउंड में रन करवाते हो। मान लो मैं यहाँ पे यूट्यूब को ज्यादा इस्तेमाल करता हूँ तो यूट्यूब को ओपन कर लिया, यूट्यूब इस्तेमाल मैं कर रहा हूँ बहुत टाइम से। कई बार क्या होता है ना, इस तरीके से हम लोग यूट्यूब को क्लोज कर देते हैं और वो हमेशा रैम में पड़ा रहता है। देखिए बैकग्राउंड में रैम को यूज तो करता ही है, उसके साथ साथ इंटरनेट को भी यूज करता है, लेकिन फ्रीजर के अंदर आके प्लस के ऊपर टैप करके अगर आप लोग यहाँ से यूट्यूब या कोई भी एप्लीकेशन को ऐड करोगे ना, वो एप्लीकेशन यहाँ पे रहेगा और बैकग्राउंड में रन नहीं होगा। नहीं तो बैकग्राउंड में रैम को यूज करेगा और नहीं तो इंटरनेट यूज करेगा। जब आप यूज कर रहे हो उसी एप्लीकेशन को तब सब कुछ यूज करेगा, वरना बाकी टाइम वो फ्रीज ही रहेगा। कमाल का फीचर्स है। सेटिंग के अंदर और भी बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स मिलता है। सबसे पहले तो वाईफाई के अंदर बेहतरीन फीचर्स है। यहाँ पे वाईफाई परफॉर्मेंस के अंदर आ जाना है। यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा auto switch to mobile data. देखिए मेरा अभी यहाँ पे सिम कार्ड नहीं लगा हुआ है, अगर आपका फोन में सिम कार्ड लगा हुआ रहेगा इस ऑप्शन को इनेबल या डिसेबल कर पाओगे। बेसिकली आपके वाईफाई में अगर इंटरनेट स्लो है ऑटोमेटिकली मोबाइल डेटा में स्विच कर देगा और आस्क बिफोर स्विचिंग इनेबल करोगे तो स्विच करने के टाइम में आपको पूछेगा। टर्न ऑन वाईफाई ऑटोमेटिकली, मान लो आपके घर में वाईफाई है और आप बाहर गए थे, जब आप घर के आसपास आओगे ऑटोमेटिकली ये फोन कनेक्ट कर देगा वाईफाई के साथ। ओपन नेटवर्क नोटिफिकेशन, अगर पब्लिक प्लेस में हाई स्पीड इंटरनेट रहेगा तो आपको नोटिफिकेशन भेज देगा कि यहाँ पे हाई स्पीड इंटरनेट अवेलेबल है। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर भी बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स है। सबसे पहले तो आई केयर का ऑप्शन मिलता है। अगर आप रातों में फोन को ज्यादा इस्तेमाल करते हो, आई केयर को इनेबल करके इस्तेमाल करना आपके आंखों को तकलीफ नहीं पहुंचेगा और इसको शेड्यूल भी कर पाओगे, ब्राइटनेस को भी आप कंट्रोल कर पाओगे, तो आपके हिसाब से सिलेक्ट कर पाओगे। सेम तरीके से डार्क मोड, मैं ज्यादातर डार्क मोड को ही इस्तेमाल करता हूं। यहाँ पे डार्क मोड को यूज कर सकते हो। नीचे शेड्यूल का ऑप्शन है, डार्क मोड को शेड्यूल कर सकते हो, कितने टाइम से कितने टाइम तक आप लोगों को डार्क मोड चाहिए। उसके ठीक नीचे यहाँ पे फ्रंट साइज का ऑप्शन दिखाई देगा। देखिए बहुत सारे लोगों को छोटा फ्रंट पढ़ने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, तो आप लोग यहाँ से आके फ्रंट साइड को बढ़ा सकते हो, इंक्रीज कर सकते हो। जो सारे भाई लोगों को छोटा फ्रंट पढ़ने में दिक्कत होता है उन लोगों को ये बहुत हेल्प करेगा। Status bar network speed display, इसको इनेबल करके रखना। इसको इनेबल करोगे आपके फोन में इंटरनेट कितना स्पीड चल रहा है वो आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा। अगर आप इसको इनेबल करके रखते हो, बाय डिफॉल्ट ये बंद रहता है। इस फोन के लॉक स्क्रीन में हर एक नोटिफिकेशन दिखाई देता रहता है। प्राइवेसी के लिए बहुत बड़ा इशू है। इसके सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले तो आप लोगों को नोटिफिकेशन सेंटर के अंदर जाना है, लॉक स्क्रीन के अंदर यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन टू शो, यहाँ पे don't show lock screen notification करके रखना, लॉक स्क्रीन में कोई भी नोटिफिकेशन शो नहीं करेगा। इतना ही नहीं, वाइक स्क्रीन फॉर नोटिफिकेशन, जब भी कोई भी नोटिफिकेशन आएगा स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाएगा अगर आप इसको इनेबल करके रखते हो। अगर आप लोगों को लगता है इस फोन में प्राइवेसी का बहुत बड़ा इशू है तो सबसे पहले तो सेटिंग के अंदर, प्राइवेसी के अंदर, परमिशन मैनेजर के अंदर आ जाना है। यहाँ पे देखिए कौन सा चीज किस चीज के लिए परमिशन दे रहा है, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि कॉन्टैक्ट्स का परमिशन पांच एप्लीकेशन ले रहा है। उसी तरीके से फाइल का परमिशन ग्यारह एप्लीकेशन ले रहा है। चलो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। फाइल का देख लीजिए, एक्सेस यहाँ पे ले रहा है, कैमरा, यहाँ पे गूगल फाइल, हाई ब्राउजर, यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन है। तो अगर आप लोगों को लगता है कोई भी एप्लीकेशन बेकार में आपका फाइल का परमिशन ले रहा है तो सबसे पहले उसके अंदर जाके यहाँ पे don't allow कर देना। कभी भी ये ब्राउजर जो फाइल का परमिशन है वो नहीं लेगा जब तक आप लोग नहीं परमिशन दोगे। एक्सोएस के वजह से इस फोन में बहुत सारे यूनिक फीचर्स मिलता है। तो सबसे पहले सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है, स्पेशल फंक्शन के अंदर आना है। यहाँ पे मीम फ्यूजन का ऑप्शन दिखाई देगा। देखिए टू जीबी का रैम है, आप टू जीबी तक बढ़ा सकते हो। अगर आप कम वर्चुअल रैम ऐड करना चाहते हो तो यहाँ से एक जीबी भी ऐड कर पाओगे। एक्शन एंड जेस्चर्स के अंदर आओगे तो यहाँ पे कुछ कुछ फीचर्स दिया गया है, जैसे कि टैपिंग वाइट, इसको इनेबल करके रखना। होम स्क्रीन में डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है वो ऑफ हो जाएगा। लॉक स्क्रीन में डबल टैप करने से स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाएगा। सेम उसी तरीके से थ्री फिंगर से आप स्क्रीनशॉट भी बहुत आसानी से ले पाओगे। यहाँ पे स्मार्ट स्क्रीन ऑन का ऑप्शन भी दिखाई देगा, इसको इनेबल करके रखना। फोन को इस तरीके से उठाओगे स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर टाइमर लगाना चाहते हो वो भी पॉसिबल है। सबसे पहले सेटिंग के अंदर डिजिटल वेलबींग के अंदर यहाँ पे आ जाना है। नीचे डैशबोर्ड का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए बहुत सारे एप्लीकेशन दिखाई देगा। अगर आप लोगों को लगता है यूट्यूब ज्यादा आप एडिक्ट हो रहे हो, इसके ऊपर आप लोगों को टाइमर लगाना है तो यहाँ पे ऐप टाइमर में आके कोई भी टाइम सिलेक्ट कर लीजिए। जो टाइम आप सिलेक्ट करोगे उतना ही टाइम के लिए यूज कर पाओगे। जैसे कि मैं यहाँ पे थर्टी मिनट यूज किया हूं ना, यानी कि थर्टी मिनट इनेबल किया हूं, तो दिन में थर्टी मिनट सिर्फ यूट्यूब को ही यूज कर पाऊंगा। उससे ज्यादा अगर यूज करने जाऊं तो ऑटोमेटिकली यूट्यूब बंद हो जाएगा। सेम उसी तरीके से कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर टाइमर लगा सकते हो। सिक्योरिटी के अंदर बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स है। सबसे पहले तो फाइंड my device दिखाई देगा। यहाँ पे जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट में जाके आपके फोन में जो ईमेल आईडी है वो देकर साइन इन करके रख देना। अगर आपके फोन गुम हो जाता है, इस वेबसाइट में जाके उस ईमेल आईडी के जरिए आपके फोन को बहुत आसानी से ढूंढ पाओगे। एडवांस ऑप्शन के अंदर आओगे, मतलब सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे ऐप पिनिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल करके रखना। इसका काम क्या है मैं आप लोगों को बताता हूँ। कई बार हम लोग यूट्यूब यूज करते रहते हैं, कई बार क्या होता है इस थंब के वजह से यूट्यूब से कई बार हम लोग बाहर आ जाते हैं, लेकिन आप परेशान नहीं होगा। यहाँ पे देखिए रिसेंट मेनू में आने के बाद यूट्यूब के ऊपर टैप करने के बाद पिन का ऑप्शन दिखाई देगा। जब आप यूट्यूब को पिन करोगे ना, देखिए यूट्यूब यहाँ पे पिन हो जाएगा। यहाँ से देखिए, नहीं तो ये बैक हो पाएगा, नहीं तो यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉयर में जा पाएगा, नहीं तो कुछ भी नहीं होगा। तो इससे बाहर जाने के लिए इस साइड से टैप करके होल्ड करके रखिए, देखिए ऑटोमेटिकली ये अनलॉक हो जाएगा और अब यूट्यूब से बहुत आसानी से बाहर जा सकते हो। बहुत बेहतरीन फीचर्स है। देखिए मैं यहाँ पे जेस्चर्स यूज कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे लोगों को बटन पसंद है तो उन लोगों के लिए बेहतरीन फीचर्स है। सिस्टम के अंदर यहाँ पे आप लोगों को सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे थ्री बटन नेविगेशन को अप्लाई कर देना, देखिए जेस्चर्स गायब हो जाएगा। यहाँ पे देखिए बटन आ गया है। अभी आप लोग बटन का इस्तेमाल करके बैक या कोई भी मेनू के अंदर जा सकते हो। कैमरा के अंदर आप वाटर मार्क भी इनेबल कर सकते हो। देखिए कैमरा के अंदर आप लोगों को आ जाना है, सेटिंग के अंदर आ जाना है, यहाँ पे आप लोगों को वाटर मार्क का दिखाई देगा, इसको इनेबल करके देना। बेसिकली क्या होता है, जब भी आप कोई भी पिक्चर वगैरह खींचोगे ना तो नीचे की तरफ यहाँ पे मैं आप लोगों को पिक्चर में जाके दिखा देता हूँ। यहाँ पे नीचे में इन्फिनिक्स स्मार्ट एचडी देखिए लिखा हुआ है। तो अगर आप इस तरीके से कुछ लिखा हुआ चाहते हो वाटर मार्क, तो इसको इनेबल करके जरूर रखना। तो ये था कुछ यूनिक फीचर्स।
अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजने टाइम ऑल में जरूर क्लिक करना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।